Hello dosto, JyotiIndianRasoi में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि vegetable soup kaise banate hain। सूप बनाने के लिए हमने गाजर को कद्दूकस कर लिए हैं, दो से तीन कलियां ले लिए हैं लहसुन के, उसको भी बारीक काट लिए हैं। थोड़ा सा क्रश करके अदरक ले लिए हैं, प्याज को भी बारीक काट लिए हैं, थोड़ा सा शिमला मिर्च ले लिए हैं, थोड़ा सा बंधा गोभी ले लिए हैं और थोड़ा सा धनिया पत्ता का डंठल ले लिए हैं, उससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। बीन्स ले लिए हैं और दो हरा मिर्च को भी बारीक काट लेंगे। आपको जो सब्ज़ी पसंद है वो डालिए सूप में। सूप बनाने के लिए कढ़ाई को हमने गरम कर लिया और उसमें थोड़ा सा देसी घी डाल दिए और थोड़ा सा सरसों का तेल डाल देंगे। अब हम थोड़ा सा खड़ा जीरा डाल देंगे, जिससे कि बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। जीरा को चटकने के बाद हम लहसुन अदरक डाल देंगे और थोड़ी देर पका लेंगे। उसके बाद गाजर और बीन्स डाल देंगे और थोड़ी देर पका लेंगे। गाजर और बीन्स को थोड़ी देर पका लिए, उसके बाद सारी सब्जियों को हम डाल लेंगे। सूप में आपको जो भी सब्जी पसंद आए वो भी डाल सकते हैं, आप अपने हिसाब से सब्जी डाल दीजिए। सर्दियों के मौसम में सूप बहुत ही बढ़िया लगता है पीने में। सब्जी को हम एक से दो मिनट तक ही भूनेंगे। उसके बाद हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। उसके बाद हम एक चम्मच सोया सॉस डाल देंगे, जिससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है और अच्छे से हम मिला लेंगे। और अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें एक लीटर पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद हम ढककर उसे पाँच से सात मिनट तक पका लेंगे।
सात मिनट हमारा हो चुका, अब हम चेक कर लेंगे। सब्ज़ी हमारा अच्छे से पक चुका है। अब हम दो चम्मच कॉर्नफ्लोर लेंगे और उसको हम घोल बना लेंगे ठंडा पानी में ही। घोल हमारा तैयार हो चुका, अब हम सूप में डाल देंगे, जिससे गाढ़ा और बढ़िया सूप बनकर तैयार हो जाएगा। कॉर्नफ्लोर डालने के बाद हम अच्छे से उसको मिला लेंगे और दो मिनट ढककर फिर से पका लेंगे। अब हमारा दो मिनट हो चुका है, अब हम चेक कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया सूप बनकर तैयार हो गया और गाढ़ा भी हो गया। देखिए कितना बढ़िया सूप बनकर तैयार हो गया। अब इसमें चार से पाँच गोलकी पाउडर डाल देंगे, जिससे बहुत ही बढ़िया लगता है सूप पीने में, और एक चम्मच विनेगर डाल देंगे और अच्छे से हम मिला लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे, जिससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है सूप में। सूप को गरम-गरम पीने से बहुत ही बढ़िया लगता है। अगर हमारा सूप बनाने का यह तरीका अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों और फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you for watching.